मानव, सरकार की तरफ से कोशिश लगातार की जा रही है, चाहे प्रधानमंत्री अपने स्तर पर हो या कृषि मंत्री, किसानों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कृषि कानून आपके फायदे के लिए है, लेकिन जो बात किसानों से कही जा रही है उस पर किसान मानने को तैयार नहीं है। ऐसे में अब आगे की रणनीति क्या है किसानों की?
अंजलि देखिए, हम आंदोलन 25 दिनों से कवर कर रहे हैं और हमने बीते 10 दिन में जो चीज़ें देखी हैं, क्योंकि पहले जो 6 दौर की वार्ता हुई थी तब लग रहा था कि किसानों और सरकारों में बन जाएगी, बीच का रास्ता निकल आएगा, लेकिन बीते 10 दिन में न तो सरकार की तरफ से कोई बातचीत करने की पहल की गई है और न ही किसानों की तरफ से सरकार से कोई बातचीत करने की पहल की गई है। हालांकि दोनों पक्ष ये जरूर कहते हैं कि बातचीत से समाधान निकलेगा, लेकिन अभी बातचीत की पहल नहीं की जा रही है। आज 2 बजे सिंघू बॉर्डर पर जो किसान नेता हैं उनकी बैठक होगी, उसमें तय किया जाएगा कि आगे की रणनीति क्या रहेगी। लेकिन आज किसान आंदोलन का 25वां दिन है और आज देश भर में ही और इसके साथ साथ जो सिंघू बॉर्डर है और तमाम जो बॉर्डर जहां पर किसान बैठे हैं वे शहीदी दिवस के तौर पर मनाएंगे, क्योंकि करीब 20 से ज़्यादा किसानों की जान इस आंदोलन के दौरान गई है। और वैसे सिख धर्म में अगर हम आपको बताएं तो ये पूरा महीना शहीदी माह के तौर पर मनाया जाता है। कल गुरु तेग बहादुर जी की शहीदी दिवस भी उनका कल था। तो आज यहाँ पर जो किसान है वे लगातार डटे हुए हैं। बात करते हैं जरा, आज आप लोग शहीदी दिवस मना रहे हैं पूरा, जो 20 किसानों की जान चली गई।
हाँ जी, हम आज सारे ही देश के में जो 20-22 किसान शहीद हुए उनका शहीदी दिहाड़ी बना रहे हैं और जो पंजाब के जहाँ हरियाणा के गांव है वहाँ कैंडल मार्च कर रहे हैं।
अच्छा, लेकिन आंदोलन 25 दिन हो चुके हैं, अब समाधान कैसे होगा?
हाँ जी,
लगातार आंदोलन खिंचता जा रहा है, आंदोलन लंबा होता जा रहा है अब।
वो तो सरकार के बाले में गेंद है ना, उसको जल्दी हल निकालना है तो कितना समय देना है।
तो अंजलि देखिए, किसान कहते हैं कि सरकार के पाले में गेंद है, सरकार कहती है कि किसानों को तय करना है कि वे हमारी बातों पर आके बातचीत करते हैं या नहीं करते।
जी
तो इसी गतिरोध के चलते ये आंदोलन लगातार जारी है। 25 दिन हो चुके हैं और इस आंदोलन से कहीं ना कहीं समस्या आम लोगों के लिए है जो दिल्ली के आसपास के राज्यों से अंदर आते हैं या दिल्ली के इन राजमार्ग से होते बाहर जाते हैं।
बिल्कुल मानव, और जिस तरीके से ये गतिरोध चल रहा है उससे ये कहना मुश्किल ही है कि आंदोलन जल्दी खत्म होगा।
अंजलि।
जितेंद्र का भी रुख करेंगे, लेकिन उससे पहले एक नई अपडेट है जो कि इसी आंदोलन से जुड़ी हुई है, वो सबसे पहले बता दें। कृषि मंत्री से मुलाकात के बाद हरियाणा के जो सीएम हैं Manohar lal khattar, उन्होंने बड़ा बयान दिया है और कहा है कि 1-2 दिन में मामले का हल निकल जाना चाहिए, निकल जाएगा। बातचीत हो रही है, 2-3 दिन में सरकार और किसानों में हो सकती है बात, ये Manohar lal khattar ने कहा है। कृषि मंत्री तोमर और खट्टर में कृषि कानून को लेकर के चर्चा हुई और चर्चा के जरिए ही किसानों के विरोध का समाधान हो। ये Manohar lal khattar हरियाणा के मुख्यमंत्री, जब उन्होंने कृषि मंत्री Narendra Singh Tomar से मुलाकात की, बैठक हुई, बातचीत के बाद ये कहा गया कि उम्मीद है कि 2 दिन में समस्या का समाधान निकल जाएगा। जितेंद्र गाजीपुर बॉर्डर से तस्वीरें दिखाने के लिए हमारे साथ जुड़े हुए। जितेंद्र, एक और पॉजिटिव बात सामने आई है, जब हरियाणा के मुख्यमंत्री और कृषि मंत्री के बीच में मुलाकात होती है तो ये कहा जाता है कि 2 दिन में उम्मीद है कि समस्या का समाधान निकलेगा, आंदोलन खत्म होगा। किसानों तक ये मैसेज कन्वे हुआ है कि सरकार बैठक जल्द कर सकती है किसानों के साथ, 7वें दौर की बैठक।
बिल्कुल अंजलि, आपको 2 से 3 अपडेट जो है जल्दी से दे देता हूँ किसानों के हवाले से। सबसे पहले तो आज 11 बजे से 1 बजे के बीच जो है तमाम उन जो इस आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसान हैं उनको श्रद्धांजलि दी जाएगी।
जी।
और ये सिर्फ बॉर्डर्स पे नहीं बल्कि देश भर में जहाँ जहाँ किसान हैं सब वो देंगे। उसके बाद जो है गाजीपुर बॉर्डर की अगर बात करूँ तो यहाँ पर लगातार किसान कह रहे हैं कि जो दूसरे किसान यहाँ आना चाह रहे हैं उनको प्रशासन रोक रहा है, उनके साथ अहम बैठक होगी और अगर इसमें हल नहीं निकलता है तो साफ तौर पर किसानों ने कहा है कि जो हाईवे का दूसरा हिस्सा है उसे भी बंद कर दिया जाएगा। और शाम को 4 बजे वॉल ऑफ किसान जो है वो यहाँ पर बनाई जाएगी। वहीं अगर सरकार के हवाले से बात करें, जैसे आप भी बता रही थी कि जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं वो कृषि मंत्री से मिले और उन्होंने कहा कि अगले से 102 दिन में इसका कुछ हल निकल सकता है। इस पर किसानों को क्या सोचना है, हम बात करते हैं। ये बताइए, कल हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं Manohar lal khattar, वो कृषि मंत्री से मिले और कहा 2-3 दिन में हल निकल जाएगा। लग रहा है ऐसा हो पाएगा?
निकल सके तो हल तो बात चल रही है, वार्ता चल रही है किसान की और उनकी।
कैसे निकल? वार्ता चल रही है।
हाँ।
अच्छा एक बताइए, आप इधर आइए, आज 25 दिन हो गए हैं, ऐसे में हल नहीं निकला, लेकिन अब क्या उम्मीद करते हैं आगे आंदोलन किस दिशा में जाएगा और हल कैसे निकलेगा?
हल तो सरकार के हाथ में है निकालना। किसान
दोनों तरफ से होगा ना बातचीत, तो आप दोनों करेंगे।
नहीं, बात जैसे बातचीत का दौर चला भी है, 7 दौर की वार्ता हुई भी है, कुछ बातों पर सरकार मानी भी है, 12 बिंदु हैं जिनके ऊपर वो संशोधन के लिए तैयार हो गई है। लेकिन किसान का कहना है कि ये संशोधन पे किसान मानेगा नहीं, किसान तो इस बिल को वापसी चाहता है। आप पूछेंगे भाई वापसी क्यों चाहता है? वापसी इसलिए चाहता है कि इस बिल से लाने से हमें मुगल काल की और अंग्रेज पीरियड की याद आई है। जैसे मुगल काल में बादशाह अपने महल के अंदर बैठकर,
अगर आपकी जो परेशानियां हैं आपने बताई उनको दूर कर दिया जाए तो फिर तो खामी दूर हो जाएगी कानून के अंदर से।
नहीं, अगर जो हमें परेशानी है अगर वो दूर हो गई तो फिर बात ही क्या रह गई, फिर तो आंदोलन भी खत्म ही हो जाएगा।
तो वो कह रहे हैं संशोधन करके परेशानी को दूर कर देंगे।
संशोधन नहीं, आपने मेरी बात नहीं सुनी पूरी। ये बिल जो है मुगल काल की याद दिलाता, जैसे बादशाह अपने महल के अंदर बैठ के बिल बना दिया, ऊपर थोप देते थे किसानों के ऊपर, तो इसी तरह से ये थोपा।
जाहिर है जितेंद्र, परेशानी तो है और बहुत बड़ी परेशानी है क्योंकि 25 दिनों से ये आंदोलन चल रहा है। दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर आम लोगों को तो परेशानी हो ही रही है, लेकिन सबसे बड़ी परेशानी किसानों के लिए है जो इस कड़कड़ाती ठंड में खुले आसमान के नीचे अपना आंदोलन चला रहे हैं। देखते हैं अब आगे क्या होता है।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।